नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel KartiK Classes पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज का जो अपना वीडियो है वो भारत की स्थिति एवं विस्तार से संबंधित है। साथियों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। भारत उत्तरी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो कि विश्व के कुल क्षेत्रफल का दो पॉइंट चार दो प्रतिशत भाग है। भारत का उत्तर से दक्षिण में विस्तार तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर है वह पूरब से पश्चिम में विस्तार दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। भारत की स्थल सीमा की लंबाई पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। इसके तटीय भाग की लंबाई सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है, परंतु मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। समुद्र में भारत की प्रादेशिक सीमा का विस्तार बारह समुद्री मील तक है। भारत के सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है। यह बृहत निकोबार द्वीप में स्थित है। पहले इसका नाम था पिगमिलियन पॉइंट। भारत के सबसे उत्तरी बिंदु जो है वो है इंदिरा कोल, जो कि जम्मू कश्मीर में है। पश्चिमी बिंदु है वो सरक्रीक गुजरात में है और पूर्वी बिंदु है वो किबिथू अरुणाचल प्रदेश में है। भारत एवं चीन की सीमा को मैकमोहन रेखा कहते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। यह रेखा 1914 ईस्वी में शिमला में निर्धारित की गई थी। तो मैकमोहन रेखा का निर्धारण शिमला में किया गया था 1914 में। भारत एवं चीन की सीमा को तीन सेक्टरों में बांटा गया है। भारत और अफगानिस्तान के बीच की जो रेखा है उसका नाम है डूरंड रेखा। तो डूरंड रेखा ये आप इससे चित्र में देख सकते हैं, ये जो लाल कलर से बनी हुई है वो ये डूरंड रेखा है। अठारह सौ छियानवे ईस्वी में सर डूरंड द्वारा इसका निर्धारण किया गया था। अब जो ये रेखा है वो अफगानिस्तान एवं पाकिस्तान के बीच में है, क्योंकि अठारह सौ छियानवे में पाकिस्तान भी भारत का हिस्सा हुआ करता था। अब अपन कुछ क्वेश्चन देखते हैं। भारत का वह राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है, तो इसका आंसर साथियों, इसका आंसर है झारखंड। झारखंड राज्य से होकर कर्क रेखा गुजरती है। वैसे तो भारत के आठ राज्य हैं जिनसे यह रेखा गुजरती है।
अगला अपना क्वेश्चन है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? ए पाँच, बी सात, सी छः, डी आठ। तो इसका आंसर है डी आठ। अभी अपन ने चर्चा की थी तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अब अपन देखते हैं वो आठ राज्य कौन कौन से हैं। ये एक सूत्र दिया हुआ है, छग्गू राम के मित्र की झोपड़ी, इससे अपन विश्लेषण कर देते हैं। सबसे पहले छः, छः से हो गया छत्तीसगढ़, गु से हो गया गुजरात, रा से हो गया राजस्थान, म से हो गया मध्य प्रदेश, उसके बाद मी से मिजोरम, त्रय से हो गया त्रिपुरा, झों से हो गया झारखंड और प से हो गया पश्चिमी बंगाल। इस प्रकार एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ राज्य हो गए पूरे। तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, भारत के कितने राज्य समुद्र के किनारे पर हैं? ए ऑप्शन में है सात, बी में है नौ, सी में है दस, डी में है आठ। तो इसका आंसर है नौ। भारत के नौ राज्य समुद्र के किनारे पर हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमि तटरेखा है? ए ऑप्शन में है केरल, बी में है उड़ीसा, सी में है गुजरात, डी में है महाराष्ट्र। तो इसका आंसर है सी गुजरात। गुजरात राज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमि तट रेखा है। अगला हमारा क्वेश्चन है, पणजी राज्य की राजधानी है। ए ऑप्शन में है गोवा, बी में राजस्थान, सी में आंध्र प्रदेश, डी में मध्य प्रदेश। तो गोवा की राजधानी पणजी है, क्योंकि राजस्थान की राजधानी जयपुर है, आंध्र प्रदेश की राजधानी है वो हैदराबाद है, मध्य प्रदेश की भोपाल है। अगला हमारा क्वेश्चन है, थार मरुभूमि कहाँ स्थित है? तो थार मरुभूमि गुजरात, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा में कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है बी राजस्थान। तो थार मरुभूमि राजस्थान में स्थित है। अगला हमारा क्वेश्चन है, तमिलनाडु में आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है? ए ऑप्शन में है कोंकण तट, बी में है मालाबार तट, सी में है कोरोमंडल, डी में उत्तरी सरकार। तो साथियों इसका आंसर है सी कोरोमंडल। तमिलनाडु में आंध्र प्रदेश के तट का नाम है कोरोमंडल। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल कितना है? ए ऑप्शन में है बत्तीस लाख सत्तावन हजार चार सौ पाँच वर्ग किलोमीटर, बी में है बत्तीस लाख अड़सठ हजार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर, सी में है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर और डी में है बत्तीस लाख सत्तासी हजार छः सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर। तो साथियों इसका आंसर है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, कोची कोची का जुड़वा नगर है। ए ऑप्शन में है एर्नाकुलम, बी में है कोट्टायाम, सी में है अलवाय, डी में है अलेप्पी। तो साथियों इसका आंसर है ए ऑप्शन एर्नाकुलम।
अगला हमारा क्वेश्चन है, पोर्ट ब्लेयर स्थित है। ए ऑप्शन में है उत्तरी अंडमान, बी में है दक्षिणी अंडमान, सी है मध्य अंडमान और डी में है छोटा अंडमान। तो इसका आंसर है बी ऑप्शन इसमें राइट है, दक्षिणी अंडमान। तो पोर्ट ब्लेयर दक्षिणी अंडमान में स्थित है। अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है? ए ऑप्शन में है दमन, बी में है लक्षद्वीप, सी में है अंडमान और निकोबार, डी में है दीव। तो साथियों इसका आंसर है सी, अंडमान और निकोबार। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है वो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत के पश्चिमी बिंदु का नाम बताइए। ए ऑप्शन में है अमरेली, बी में है दाहोद, सी है भरूच, डी है गुहार मोता। तो साथियों इसका आंसर है डी गुहार मोता। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत का सबसे अधिक विस्तृत भू आकृतिक प्रदेश है। ए ऑप्शन में है उत्तरी मैदान, बी में है उत्तरी पर्वत, सी में है दक्षिण का पठार, डी में है तटीय मैदान। तो इसका आंसर है सी ऑप्शन, दक्षिण का पठार इसमें राइट होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन में है दून, बी में है तराई, सी में है खादर, डी में है भाबर। तो साथियों इसका आंसर है डी भाबर राइट है। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को भाबर कहा जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन सा राज्य उत्तरी पूर्वी राज्य की सात बहनों का भाग नहीं है? ए ऑप्शन में है मेघालय, बी में है पश्चिमी बंगाल, सी में है अरुणाचल प्रदेश, डी में है त्रिपुरा। तो साथियों इसका आंसर होगा बी पश्चिमी बंगाल। इसका विश्लेषण अपन देख लेते हैं कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा आदि राज्यों को सात बहनों के नाम से जाना जाता है। तो इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन के ऑप्शंस में पश्चिमी बंगाल अलग दे रखा था, इसलिए वही इसका आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्य में प्रातः काल में सूर्य की किरणें सबसे पहले पड़ती है? ए ऑप्शन में है त्रिपुरा, बी में है मेघालय, सी में है सिक्किम, डी में है अरुणाचल प्रदेश। तो इसका आंसर होगा डी अरुणाचल प्रदेश, क्योंकि जो पूर्वी राज्य होगा वही सबसे पहले सूर्य की किरणें पड़ेंगी, तो डी ऑप्शन अरुणाचल प्रदेश इसमें राइट होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? ए ऑप्शन में है मालवा का पठार, बी में है दक्कन का पठार, सी में है छोटा नागपुर का पठार, डी में है प्रायद्वीपीय पठार। तो इसका आंसर है ए ऑप्शन मालवा का पठार। अगला हमारा क्वेश्चन है, पटकाई की पहाड़ियां भारत को किस से अलग करती हैं? ए ऑप्शन में है चीन, बी में है पाकिस्तान, सी में है बांग्लादेश, डी में है म्यांमार। तो साथियों इसका आंसर है डी म्यांमार।
अगला हमारा क्वेश्चन है, उड़ीसा में एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर किस द्वीप का नाम रखा गया है? ए ऑप्शन में है अंडमान, बी में है दीव, सी में है लक्षद्वीप, डी में है व्हीलर द्वीप। तो साथियों इसका आंसर है डी व्हीलर द्वीप। तो उड़ीसा में एपीजे अब्दुल कलाम के नाम से व्हीलर द्वीप का नाम रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, सियाचिन है। तो सियाचिन कौन से क्षेत्र को कहा जाता है? ए ऑप्शन है भारत और पाकिस्तान के बीच रेगिस्तान सीमांत क्षेत्र, बी है भारत और अफगानिस्तान के बीच सीमांत क्षेत्र, सी है भारत और पाकिस्तान के बीच हिमनद सीमांत क्षेत्र, डी है भारत और म्यांमार के म्यांमार के बीच सीमांत क्षेत्र। तो साथियों इसका आंसर है भारत और पाकिस्तान के बीच हिमनद सीमांत क्षेत्र ही क्या कहलाता है? सियाचिन। अगला हमारा क्वेश्चन है, संरचनात्मक रूप से मेघालय क्षेत्र किसका भाग है? ए ऑप्शन में है शिवालिक पर्वतमाला, बी में है दक्कन का पठार, सी में है वृहत हिमालय, डी में है अरावली पर्वतमाला। तो साथियों इसका आंसर है बी ऑप्शन दक्कन का पठार। तो मेघालय दक्कन का पठार का भाग है संरचनात्मक रूप से। अगला हमारा क्वेश्चन है, चेरापूंजी स्थित है। ए ऑप्शन में है नागा पहाड़ियाँ, बी में है खासी पहाड़ियाँ, सी में है गारो पहाड़ियाँ, डी में है मिकिर पहाड़ियाँ। तो साथियों इसका आंसर है बी ऑप्शन खासी पहाड़ियाँ। तो खासी पहाड़ियों के पास ही चेरापूंजी स्थित है। अगला क्वेश्चन है, शिव समुद्रम किस नदी द्वारा बनाया गया द्वीप है? ए ऑप्शन में है गोदावरी, बी में है गंगा, सी में है कृष्णा, डी में है कावेरी। तो इसका आंसर है डी कावेरी। तो शिव समुद्रम कावेरी नदी द्वारा बनाया गया द्वीप है। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय की गणना कहाँ के क्लॉक टावर से की जाती है? पहला ऑप्शन है हमीरपुर, दूसरा है रामपुर, तीसरा है मिर्जापुर, चौथा है संबलपुर। तो साथियों इसका आंसर है मिर्जापुर। तो भारतीय मानक समय की गणना मिर्जापुर के क्लॉक टावर से की जाती है। अगला हमारा क्वेश्चन है, पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम है। तो पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम क्या है? ए ऑप्शन में है कोंकण तटीय मैदान, बी में है कोरोमंडल तटीय मैदान, सी में है मालाबार तटीय मैदान, डी में है गुजरात मैदान। तो साथियों इसका आंसर है मालाबार तटीय मैदान। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत के भौगोलिक मानचित्र कौन तैयार करता है? बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। ए ऑप्शन में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, बी में है भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण, सी में है रक्षा मंत्रालय, डी में है भारतीय सर्वेक्षण। तो साथियों इसका आंसर है डी भारतीय सर्वेक्षण। तो भारत के भौगोलिक मानचित्र भारतीय सर्वेक्षण तैयार करता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगला हमारा क्वेश्चन है, आठ डिग्री चैनल निम्नलिखित में से किसको पृथक करता है? ए ऑप्शन में है भारत को श्रीलंका से, बी में है अंडमान को निकोबार से, सी में है लक्षद्वीप को मालदीव से, डी है इंदिरा पॉइंट को इंडोनेशिया से। तो साथियों इसका आंसर है सी ऑप्शन, लक्षद्वीप को मालदीव से आठ डिग्री चैनल अलग करता है, पृथक करता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्रवाल द्वीप समूह है? ए ऑप्शन में है निकोबार, बी में है अंडमान, सी में है मिनिकॉय, डी में है लक्षद्वीप। तो साथियों इसका आंसर है डी ऑप्शन लक्षद्वीप। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा भूटान के साथ नहीं लगती है? ए ऑप्शन में है सिक्किम, बी में है पश्चिमी बंगाल, सी में है मेघालय, डी में है अरुणाचल प्रदेश। तो साथियों इसका आंसर है सी ऑप्शन मेघालय। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारतीय पठार का सबसे दक्षिणी बिंदु निम्नलिखित में से किस पहाड़ी से चिन्हित है? ए ऑप्शन में है वेलिकोंडा, बी में है गिरनार, सी में है नीलगिरी, डी में है एनाकोंडा। तो साथियों इसका आंसर है सी ऑप्शन नीलगिरी। तो साथियों इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।